Hello friends, KSR Academy Commerce Institute के यूट्यूब Channel पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। Tax consultant सर्विस में एक स्टूडेंट्स ने हमसे पूछा था कि सर आईटीसी अगर हमको हमारे Tally में दिखता है लेकिन सर हमारे GSTR 2B में नहीं दिख रहा है, तो उस समय हमको क्या करना होगा। तो आज के इस वीडियो में हम उनके क्वेश्चन को लेते हैं और ये क्वेश्चन हर किसी का हो सकता है, हर किसी के माइंड में से ये सवाल आता है कि आईटीसी सर हमारे Tally के अंदर हमने परचेस किया है, हमारे पास में इनवॉइस है, हमने Tally में रिकॉर्ड किया है, लेकिन सर हमारे GSTR 2B में नहीं दिख रहा है, तो उसका हम किस तरह से मैच करें, वो आज हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला है। हमने सर डमी एक Tally की एंट्रीज की हुई है और उसमें हमने दो इनवॉइसेस परचेस के रिकॉर्ड किए हुए हैं, एक इनवॉइसेस हमने सेल्स का रिकॉर्ड किया हुआ है। अल्टीमेटली होता क्या है सर, जैसे फॉर एग्जांपल हम नवंबर मंथ की बात कर रहे हैं, नवंबर मंथ में एक तारीख से लेकर थर्टी नवंबर के बीच में आपने जितने भी ट्रांजैक्शन किए हुए हैं इन सब का हमें GSTR 3B के 2B के अंदर हमको वो परचेज जो हमने किया होता है वो आईटीसी हमको GSTR 2B के अंदर शो होता है। लेकिन कुछ कुछ इनवॉइसेस ऐसे होते हैं जो सामने वाली पार्टी उसके जीएसटीआर 1 के अंदर शो नहीं करती है, वो हमारे यहाँ पे GSTR 2B के अंदर नहीं आता, और जब तक हमारे GSTR 2B में नहीं आता है हम उसका आईटीसी नहीं ले सकते। आईटीसी का मतलब जो भी हमने गुड्स परचेस किया हुआ है उसके ऊपर हमने जो टैक्स पे किया हुआ है उसका आईटीसी हमारे आउटवर्ड सप्लाई के सामने हमको मिलता है। जो रिमेनिंग फिगर्स है वो हमको गवर्नमेंट को बाय बैंक से हमको पेमेंट करना होता है। अब यहां पर कंडीशन ये आती है कि सर हमने परचेज रिकॉर्ड कर दिया Tally के अंदर, सर हमारे परचेज के अंदर अमाउंट है, लेकिन GSTR 2B के अंदर सर वो इनवॉइस हमको शो नहीं कर रहा है, तो उस समय हम GST की एंट्री कैसे करें। नॉर्मली सर GST की एंट्री कैसे की जाती है, अगर आप अपने GST को सेट ऑफ करना चाहते हो, एंड ऑफ द ईयर क्या होता है सर, अब जब भी GST को जब आप परचेज करते हो तो आपका इनपुट क्या होता है सर, डेबिट होता है, और आपका जो आउटपुट होता है वो आउटपुट क्या होता है सर, आपका क्रेडिट होता है। क्रेडिट का मतलब कि आपको गवर्नमेंट को पे करना है। ओके, तो adjustment entry sir every month, जैसे फॉर एग्जांपल 30 नवंबर 2023 को हम एडजस्टमेंट एंट्री करेंगे। क्या करेंगे sir, output CGST, output SGST to input CGST. अब ये जो इनपुट सीजीएसटी और इनपुट आईजीएसटी, एसजीएसटी या फिर इनपुट आईजीएसटी, किसी का भी सर आपके सामने आप सेट ऑफ ले सकते हो, चाहे आईजीएसटी हो सीजीएसटी हो। अब से यहां पर वो फिगर आएगा जो आपके जीएसटीआर 2B में आया हुआ है, जो आपके जीएसटीआर 2B में आया हुआ वो आप अपने जीएसटीआर 3B में आप इसका इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल करोगे। तो यहां पर वो फिगर आएगा जो आपके जीएसटीआर 2B के अंदर आपको दिख रहा है कि हाँ सर ये आईटीसी आपको मिलता है। बाकी to GST payable account credit जितना भी अमाउंट होगा, फिर हम GST payable account debit टू बैंक, फिर हम इसकी बैंक की एंट्री करेंगे सर, ये पेमेंट की एंट्री होगी। तो जब भी आप इस तरह से सर अपने अकाउंट्स को सेट कर दो, आउटपुट को क्लोज करके आप इनपुट्स को सामने एडजस्ट कर दो। इसका हम प्रैक्टिकल देखते हैं सर Tally में कैसे होता है। फॉर एग्जांपल हम ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाते हैं, बैलेंस शीट्स में जाएंगे, यहाँ पर सर हमारी ड्यूटीज एंड टैक्सेस है, ये हमको ड्यूटीज एंड टैक्सेस दिख रहा है सर। थर्टी नाइन थाउजेंड का हमारा आईटीसी है और forty three thousand six eighty का हमारा पर सेल्स किया हुआ है। ये हमारा sir output CGST, output SGST है। अब इसके थर्टी नवंबर को हम क्या एंट्री पास करेंगे, थर्टी नवंबर को एंट्री कैसे पास करेंगे ये ध्यान से समझना। पहले तो आप ये दोनों फिगर यहाँ पर नोट कर लें। अब यहाँ पर सर एक और चीज ये है कि हमने सर परचेज जो किया हुआ है इसमें हमने दो इनवॉइसेस से परचेज किया हुआ है और इसमें हम ये मान के चलते हैं कि सर ये फिफ्टीन थाउजेंड वाला जो परचेज है ये आपके GSTR 2B में शो हो रहा है, लेकिन फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज वाला ये जो इनवॉइस है ये आपके GSTR 2B के अंदर शो नहीं हो रहा है, तो आप उसका आईटीसी नहीं ले पाओगे। तो जब आईटीसी नहीं ले पाओगे तो ये जो फिगर है ये आपका अनक्लेम आईटीसी है, यानी कि अभी तक आपने उसको क्लेम नहीं किया हुआ है। ओके, तो एंट्री क्या करनी है सर, यहाँ पर आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का आईटीसी आपको इसका मिलेगा और twenty one eight four zero आपका अमाउंट है। तो एंट्री में जाएंगे सर हम वाउचर में, वाउचर्स में जेबी में जाएंगे, जेबी में जाएंगे sir output CGST twenty one eight four zero. Sir आपने जितना भी टैक्स कलेक्ट किया है उस मंथ में, जो आपने अपने जीएसटीआर वन के अंदर आपने शो किया हुआ है वो तो पूरा पेमेंट आपको करना पड़ेगा, इसमें तो आपको कोई चॉइस नहीं है। तो यहां पर हमको पूरा आउटपुट हमको डेबिट करना है। फिर से हम करेंगे सर आउटपुट एसजीएसटी 21840। अब बात करते हैं sir input CGST. Input CGST ऐसे तो हमारे पास में नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज है, लेकिन वो जो फाइव था, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का इनवॉइस जो टैक्स है वो सर हमारे जीएसटीआर 2B के अंदर हमको शो नहीं हो रहा है, तो उसका आईटीसी हम नहीं ले पाएंगे। तो हम सिर्फ जो इनवॉइस हमको जीएसटीआर 2B में शो हो रहा है उसका इनवॉइस हम लेंगे, यहाँ पे एडजस्टमेंट करेंगे। तो यहाँ पर सर हमने फिफ्टीन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड का ले लिया। बाकी सर आएगा GST पेबल, हम लेजर्स क्रिएट कर लेते हैं सर GST पेबल के। करंट लाइबिलिटीज में भी आप डाल सकते हैं या फिर ड्यूटीज एंड टैक्सेस में भी आप डाल सकते हैं। हम इसको सेपरेट करंट लाइबिलिटीज में ले लेते हैं। तो थर्टीन थाउजेंड सिक्स एटी का आपको क्या करना होगा सर, पेमेंट करना होगा। तो इस तरह से आप क्या करोगे, एडजस्टमेंट करोगे। अब सर आपका जो अनक्लेम आईटीसी है वो आईटीसी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, ये आईटीसी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। इनपुट सीजीएसटी, इनपुट एसजीएसटी, ये इतना आईटीसी आप अभी तक क्लेम नहीं किया हुआ है, तो आप उसको यहीं पर रहने दे सकते हैं। इनपुट सीजीएसटी, इनपुट एसजीएसटी के अंदर अगर डेबिट साइड में अगर आपको दिख रहा है, इसका मतलब ये आईटीसी अभी अपने आपने क्लेम नहीं किया हुआ। या फिर अगर आप ये चाहते हैं कि नहीं सर हमारे इनपुट सीजीएसटी एसजीएसटी में अमाउंट नहीं दिखना चाहिए, तो आप उसको नॉन क्लेम GST में आप भी आप डाल सकते हैं, नॉन क्लेम GST के फिगर तो आप डाल, लेकिन मैं आपको मैं सजेस्ट कर रहा हूँ, वो आपके हिसाब से आप जो भी Accounting करते हो उसके रूल्स के हिसाब से जो भी हो सकता है, आप उसको एज इट इज यहीं पे रहने दें। जब आप GST मैच करें, GSTR 2B से आपके जो परचेज है उसको आप मैच करें, तो वहां पर एक वर्किंग नोट आप बनाएं कि जो आईटीसी, जैसे ये 4500 की आईटीसी अभी आपने क्लेम नहीं की है, तो उसको आप नेक्स्ट मंथ में कैरी फॉरवर्ड करें, दिसंबर मंथ में। दिसंबर मंथ के GSTR 2B में अगर ये इनवॉइस वहां पे आ जाता है तो फिर आप उसका वहां पर इनपुट टैक्स क्रेडिट आप सेट कर सकते हो। तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन हमको पूछा था जिसका आंसर हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दे रहे हैं। अगर आप भी अगर Accounting में काम कर रहे हैं या फिर आप Tax Consultant है या किसी भी फील्ड में आप काम कर रहे हैं, Accounting TAXATION रिलेटेड अगर आपके कोई भी डाउट्स है, वो डाउट्स आप हमारे साथ में फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर कर सकते हैं। हम आपको फ्री में वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं। उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर WhatsApp group की लिंक दे रखी है, वहां से आप हमसे जुड़ सकते हैं, या फिर कॉन्टैक्ट नंबर आपको उस डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है, वहां पे आप हमें व्हाट्सअप करें, जो भी हम आपका आंसर आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट। आज के इस वीडियो में हमने जो भी कवर किया, आई होप कि आपको यहाँ तक क्लियर हो गया। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।